Hello my lovely student, hope all of you are doing well and preparing for the exam. Banking and insurance is an optional subject but is very very important for scoring good marks. तो इस गुड मार्क्स को स्कोर करने के लिए आप लोगों को बैंकिंग में क्या-क्या पॉइंट्स क्लियर करने हैं, क्या-क्या पढ़ने हैं, वो सारे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं धीरे-धीरे। आज उसी सीरीज़ में हम लोग कोशिश करेंगे लोन के सारे टॉपिक्स को तो कवर कर लिया है, अब advances के सारे टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। तो for today's topic we are going to learn about the advances, types of advances and method of advancing loan. Okay, सबसे पहले हम लोग करते हैं advances. मैंने आप लोगों को बता ही दिया था कि advances और लोन में क्या डिफरेंसेस हैं। advances बेसिकली थ्री टाइप्स के होते हैं। थोड़ा फास्ट करेंगे हम लोग क्योंकि हम लोगों को बहुत सारे टॉपिक्स क्लियर करने हैं, ठीक है। सबसे पहला होता है स्मॉल, उसके बाद होता है मीडियम, उसके बाद होता है लार्ज। ये बेसिकली जो स्मॉल advances होते हैं, advances का मीनिंग क्या होता है, मेनली शॉर्ट टर्म के लिए दिए जाते हैं और इसमें, अ, प्राइमरी और कोलेटरल सिक्योरिटी दोनों ही दी जाती है। तो यहाँ पे जो स्मॉल होता है ये विद इन वन ईयर में क्या हो जाता है, रीपेमेंट करना पड़ता है इस लोन का। मीडियम में क्या होता है आपका, वन टू फाइव ईयर्स के लिए होता है या फाइव टू सेवन ईयर्स के लिए, मैक्सिमम टेन ईयर्स भी हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं हम लोग वन, ये विद इन वन ईयर कभी-कभी एमसीक्यूज में पूछा जाता है, वन ईयर का ऑप्शन नहीं दिया रहेगा, वन टू थ्री ईयर का ऑप्शन दिया रहेगा, तो आप वन टू थ्री ईयर्स पे क्लिक कर दीजिएगा, मतलब टिक कर दीजिएगा, क्लिक मत करिएगा क्योंकि ऑनलाइन नहीं ऑफलाइन आप लोगों का होगा और एम आर शीट मिलेगी। मीडियम में वन टू फाइव ईयर्स के लिए होता है और आप थ्री टू फाइव ईयर्स भी बोल सकते हैं, और यहाँ पे होता है five to seven year large होता है। एक बेसिकली जब हम लोग advances पढ़ रहे हैं तो उसमें एक टर्मिनोलॉजी आती है जिसको हम लोग बोलते हैं टर्म लोन। टर्म लोन भी क्या है, बेसिकली ये one type of secured loan है। बहुत पूछा जाता है एग्जाम में कि टर्म लोन का क्या टाइप होता है, which type of loan it is. It is come under the advances but it is a secured loan, ठीक है। ये स्मॉल टर्म के लिए होता है, स्मॉल टर्म या मीडियम टर्म भी बोल सकते हैं हम लोग।
बेसिकली मीडियम टर्म अगर ऑप्शन में दिया हुआ है तो मीडियम टर्म लगाना, अगर शॉर्ट टर्म दिया हुआ है तो short term, medium term, long term में आप मीडियम टर्म लगाएंगे। इन केस अगर मीडियम टर्म नहीं दिया है तो स्मॉल में आप लगा सकते हो, ठीक है। एमसीक्यूज में जो ऑप्शन रहेगा वो मेनली मीडियम टर्म क्यों होता है वो मैं बता रही हूँ आपको। बेसिकली ये होता है वन टू फाइव ईयर्स के लिए। तो मैंने अभी अभी आपको बताया ना कि मीडियम टर्म जो लोन होता है वो वन टू फाइव ईयर्स के लिए होता है या थ्री टू फाइव ईयर्स के लिए होता है। तो वही क्राइटेरिया को क्या कर रहा है, ये फुलफिल कर रहा है, तो इसीलिए क्या होगा, ये मीडियम टर्म लोन होगा, ठीक। और ये क्या होता है, मैक्सिमम कभी-कभी किन-, किसी किसी केसेस में क्या होता है, टेन ईयर्स के लिए भी लिया जा सकता है। इसमें प्राइमरी और कोलेटरल सिक्योरिटी दोनों दी जाती है, ठीक है। इसमें प्राइमरी कोलेटरल सिक्योरिटी दोनों ही दी जाती है। और एक चीज़ याद रखिएगा, टर्म लोन के इंटरेस्ट पे हमेशा टैक्स बेनिफिट मिलता है। बस इतना बेसिक नॉलेज है, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी। तो आप ये जान के रखिए, सिक्योर्ड लोन होता है ये बेसिकली अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए, किसी एसेट से अपने प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए, या अपने बिजनेस को ज़्यादा, जैसे हमारे पास ट्रांसपोर्ट का बिजनेस है तो बहुत सारे ट्रक्स लेने हैं, तो उस केस में क्या होगा, टर्म लोन हम लोग लेंगे तो हम लोगों को टर्म लोन में सिक्योरिटी, प्राइमरी सिक्योरिटी भी देनी पड़ेगी और कोलेटरल सिक्योरिटी भी देनी पड़ेगी। मतलब अपने पास से भी पैसे लगाने पड़ेंगे और जो एसेट हम लोग ख़रीदने जा रहे हैं, जैसे वो चाहे ट्रक हो गया, चाहे क्रेन हो गया, ठीक है, या कोई लॉन्ग टर्म एसेट्स हो गया, कैपिटल गुड्स जिसको बोलते हैं वो हो गया, तो उस केस में क्या होगा, हम लोग टर्म लोन लेते हैं। टर्म लोन क्या करता है, हम लोगों के एसेट्स को बढ़ाने के लिए, हमारे जो डे टू डे कैपिटल है उसको इंक्रीज़ करने के लिए, हमारे बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए क्या किया जाता है, टर्म लोन लिया जाता है। क्लियर, यहाँ तक समझ में आ गया टर्म लोन। तो हमारा advances जो है वो कंप्लीट हो गया। अब आते हैं हम लोग मेथड्स ऑफ advances में। बेसिकली क्या होता है, मेथड्स ऑफ advances हम लोग पढ़ेंगे उसके बाद। मेथड्स ऑफ advances में तीन चीज़ें, आपके सिलेबस में तो फाइव चीज़ें हैं, लेकिन कोविड की वजह से दिस ईयर क्या हुआ कि कुछ कोर्सेज वहाँ से डिलीटेड हो गए, तो हम लोगों को सिर्फ तीन टॉपिक्स ही पढ़ना है, cash credit, bank overdraft and discounting of bill. एक एक करके समझते हैं एक्चुअली कैश क्रेडिट क्या होता है। कैश क्रेडिट क्या होता है, एक तरीके का आप बोल सकते हैं कि ये अनसिक्योर्ड लोन ही है। Unsecured loan in the sense कि यहाँ पे सिर्फ कोलेटरल सिक्योरिटी जो है वो दी जाती है, ठीक है। कोलेटरल सिक्योरिटी का मतलब है कि जो हमारे स्टार्टअप जिन्होंने किया है बिजनेस का, जो हमारे पुअर फार्मर्स हैं उनके पास सिक्योरिटी नहीं होती है देने के लिए बैंक को, उस केस में बैंक बोलता है कि ठीक है आप जो भी आपका वर्किंग कैपिटल का रिक्वायरमेंट है, मतलब डे टू वर्किंग कैपिटल का मतलब होता है कि डेली आपके बिजनेस में, आपके एग्रीकल्चर में जो खर्चे होते हैं उनका जो मीट मेंटेनेंस है या उसको जो मीट करना होता है, उसको देना पड़ता है, उसको आप क्या कर सकते हैं, कैश क्रेडिट के थ्रू दे सकते हैं। कैश क्रेडिट नाम से ही पता चलता है कि आपको क्रेडिट मिलेगा कैश दे करके, ठीक है। आपको बैंक कैश देगा और उसके, उसके लोन देने के टाइम पे आपको बैंक कैश देगा। वो कैश किन किन सर्कमस्टेंसेस में दिया जाता है वो सुनिए। बैंक क्या करता है, जो रूरल एरियाज़ में हमारे छोटे किसान भाई लोग हैं जो स्टार्टअप कर रहे हैं, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट मीट करने में असमर्थ होते हैं या पे नहीं कर पाते हैं, तो उस केस में बैंक बोलती है ठीक है हम आपको भी लोन देंगे, लेकिन उसके लिए एक शर्त है, आपको किसी पब्लिक जो गोडाउन होता है या कोई रजिस्टर्ड गोडाउन में आप जितना भी लोन लेंगे उसका सिक्सटी या सेवेंटी परसेंट चाहे फिनिश गुड्स, चाहे रॉ मटेरियल, चाहे आप खेती में जो चीज़ प्रोडक्शन कर रहे हैं उन चीज़ों को हमारे गोडाउन में रखवा देना पड़ेगा, ठीक है। मैंने मेनली पेरिसेबल, पेरिसेबल क्या होता है, पेरिसेबल गुड्स वो होते हैं जो जल्दी डैमेज हो जाते हैं और नॉन पेरिसेबल जो जल्दी डैमेज नहीं होते हैं। तो बैंक बोलती है कि उन्हीं लोगों को प्रोवाइड करेंगे जैसे जो नॉन पेरिसेबल, पेरिसेबल गुड्स होते हैं, जैसे आपके गेहूं हो गए, अनाज सीरियल्स हो गए, दाल हो गई, ये सारी चीज़ें जो लॉन्ग टर्म सब्जी वगैरह के लिए वो कोई लोन नहीं देते हैं। वो सीरियल्स के लिए क्या करते हैं, लोन देते हैं, रॉ मटेरियल के लिए लोन देते हैं, finish goods, work in progress मतलब जो अभी काम चल रहा है वो गुड्स को अगर गोडाउन में आप रखवा देते हैं तो क्या होता है, बैंक उसके अगेंस्ट में लोन देती है। ये शॉर्ट टर्म लोन्स होते हैं। शॉर्ट टर्म लोन्स का मतलब विद इन अ ईयर आपको रिपेमेंट करना पड़ता है। जाहिर सी बात है आप वर्क इन प्रोग्रेस या रॉ मटेरियल को कितने देर तक गोडाउन में रखोगे, वो ख़राब हो जाएगा तो आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो बैंक बोलती है शॉर्ट टर्म लोन लीजिए, इसके लिए कोई सिक्योरिटी नहीं देना है, आप अपने ही प्रोडक्ट को हमारे पास गोडाउन में रख दीजिए, जब आप लोन का रिपेमेंट कर देंगे तो क्या होगा, आपको आपका गुड्स दे दिया जाएगा, ठीक है। कैश क्रेडिट क्लियर हो गया। बैंक ओवरड्राफ्ट में आते हैं। कैश क्रेडिट कोई भी ले सकता है, चाहे वो इंडस्ट्रीज हो, चाहे इंडिविजुअल हो, चाहे फार्मर हो, कोई भी ले सकता है। अब बैंक ओडी याद रखिएगा, सिर्फ जो करंट अकाउंट होल्डर होते हैं उन्हीं को ये फैसिलिटी दी जाती है। क्लास नाइन में हम लोगों ने डिपॉजिट्स के बारे में पता किया है, डिपॉजिट कितने टाइप्स के होते हैं। तो जब हम लोग क्लास नाइन के बैंक एंड इंश्योरेंस को पढ़े थे उस समय में हम लोगों ने चार टाइप के डिपॉजिट अकाउंट की बात की थी, fixed account, saving account, recurring deposit account and current account. तो याद रखिएगा जो करंट डिपॉजिट अकाउंट के होल्डर होते हैं उन्हीं को बैंक ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिलती है। क्वेश्चन बहुत बहुत बार पूछा गया है तो इसको अंडरलाइन कर लीजिए, ये बहुत बार आता है। और बैंक ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी होता क्या है, आपने मान लीजिए बैंक में पैसे डिपॉजिट किए हैं, फॉर एन इंस्टेंस आपने फिफ्टी थाउजेंड डिपॉजिट किया है, तो आप सडनली वन लाख की ज़रूरत हो गई, तो आप बैंक के पास जाएंगे कि बैंक मुझे लोन दीजिए, मैं करंट अकाउंट होल्डर हूँ। तो बैंक बोलता है ठीक है, आपका पचास हज़ार ऑलरेडी है, आप एक्स्ट्रा पचास हज़ार भी विड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन जो एक्स्ट्रा पचास हज़ार होगा वो मैं एज अ लोन आपको दूंगा और उस पर इंटरेस्ट चार्ज होगा, शॉर्ट टर्म के लिए होगा, और आप क्या करेंगे, इसको टाइम पे हमको रीपेमेंट कर देंगे। ये हो गया bank overdraft. Discounting of bill क्या होता है, आप एक चीज़ देखिएगा बिजनेस में कि हर चीज़ क्रेडिट पे ही नहीं हो, मतलब कैश में ही ट्रांजैक्शन नहीं होती है और कैश अवेलेबिलिटी बहुत कम होती है। जैसे हम लोगों ने क्या किया कि क्रेडिट ट्रांजैक्शन किया, मतलब उधार पे कोई लेन देन किया। उधार पे लोन लेन देन करने का एक रीज़न होता है, जैसे कि एक सेलर है, एक परचेज़र है। सेलर ने क्या किया, बिल ड्रॉ किया। Negotiable instrument में भी मैंने आपको बताया था डिस्काउंटिंग ऑफ बिल के बारे में। तो फिर से मैं एक बार फटाक से रिवाइज कर देती हूँ कि सेलर ने परचेज़र के ऊपर एक बिल ड्रॉ किया। परचेज़र क्या करता है, उस बिल को एक्सेप्ट करता है, ठीक है। तो सेलर बोलता है कि ठीक है, परचेज़र बोलता है कि आप थ्री मंथ के अंदर मैं आपको इसका पेमेंट कर दूंगा। तो सेलर बोलता है ठीक है, मैं तीन मंथ के अंदर इसका पेमेंट ले लूँगा। अगर आप तीन मंथ के अंदर रिपेमेंट कर देते हैं मुझको तो फिर मैं फ्यूचर में भी आपके साथ ट्रांजैक्शन करूँगा, क्योंकि आपका जो क्रेडिट रेटिंग है वो बहुत अच्छी रहेगी। तो ठीक है, तो बैंक अब सेलर को बहुत जल्दी ज़रूरत पड़ गई फ़ंड की तीन महीने से पहले, तो वो बैंक के पास जाता है, बैंक को बिल देता है, बैंक से बोलता है कि बैंक मुझे बिल का अमाउंट दे दीजिए, मुझे बहुत अर्जेंटली रिक्वायर्ड है। तो बैंक बोलती है ठीक है, मैं आपके बिल को डिस्काउंट कर दे रहा हूँ। डिस्काउंट इन द सेंस कि अगर आपका बिल, आपने जो ट्रांजैक्शन किया है सेलर के साथ, मतलब उससे दस हज़ार का गुड्स दिया है, सेल किया है, तो उस केस में क्या होगा, बैंक आपको दस हज़ार नहीं नौ हज़ार पाँच सौ ही देगी और पाँच सौ रुपया एज अ डिस्काउंट, क्योंकि आप मैच्योरिटी पीरियड से पहले कोई भी चीज़ कंप्लीट होने से पहले उसको निकाल ले रहे हैं, इसलिए बैंक उसके लिए चार्ज करेगी। और उस बिल को जब मैच्योर हो जाता है तो बैंक उस परचेज़र को पकड़ेगी, उसके अकाउंट से टेन थाउजेंड का टेन थाउजेंड पैसा ले लेती है। ये हो गया आपका discounting of bill. Discounting of bill भी एक तरीके का अगर क्रेडिट ट्रांजैक्शन है तो जाहिर से क्रेडिट का मतलब ही लोन होता है, तो वो एक तरीके का लोन ट्रांजैक्शन ही हुआ। तो यहाँ पर डिस्काउंटिंग ऑफ बिल भी क्या होता है, मेथड्स ऑफ advances होता है। और जितना अच्छा, जितने कम टाइमिंग में हम लोग डिस्काउंटिंग करते हैं उतना अच्छा हमारा क्रेडिट होता है। तो ये हम लोगों का पूरा केस कंप्लीट हो गया है। कुछ कीवर्ड्स हैं उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। उसके साथ साथ मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जैसे बेस रेट क्या होता है, कासा डिपॉजिट्स क्या होते हैं, आपका लीवर क्या होता है, माइबर क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैं डिस्कस भी कर दे रही हूँ। तो स्टे ट्यून और इस सीरीज़ का हिस्सा बनिए। पार्ट बनिए, इसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, उन बच्चों तक पहुंचाइए जो बच्चों के पास में इवन नोट्स भी नहीं है Banking and Insurance के। डेफिनेटली ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल करेगा। Thanks for watching, stay connected, stay tuned, bye bye, have a nice day.